चीन और Pakistan की दोस्ती किसी से छुपी नहीं है। Pakistan जहां खुद को चीन का लंगोटिया यार समझता है, तो वहीं चीन उसे मात्र एक अवसर के रूप में देखता है। इस जाहिल पोरकियों को कौन समझाए, स्वयं को खुददार कौम कहने वाले ये पोरकी स्वयं ही जाकर चीन की गोद में बैठ गए हैं। पाकिस्तानी हुक्मरानों द्वारा चीन को पापा बनाने के बावजूद वो अपने बच्चे यानी Pakistan की कोई खास मदद नहीं कर रहा है। मदद की तो छोड़िए, Pakistan भिखारी होने की कगार पर खड़ा है, तो वहीं चीन ने कुछ दिन पहले ही अपने बकाया पैसे मांग दिए। अब ऐसे में भीख और ऋण के बोझ तले दबे पाकिस्तानियों को तो धक्का ही लगा होगा, वो भी जोर का। नमस्कार, आप देख रहे हैं टीएफआई, जो है देश का सबसे विश्वसनीय ऑल्टरनेट न्यूज मीडिया पोर्टल। मैं पद्माश्री शुभम आपको बताऊंगी कि कैसे Pakistan में आई बाढ़ में जो सबसे बड़ी क्षति Pakistan को हुई है वो कुछ और नहीं बल्कि CPEC ही है। आगे बढ़ेंगे उससे पहले अगर आपको हमारा काम और हमारे विचार पसंद आ रहे हैं तो हमारा वीडियो लाइक करें और हमारे चैनल को Subscribe कर लें। समय की दोहरी मार झेल रहा Pakistan पहले आर्थिक तंगी से तो जूझ ही रहा था कि प्रचंड बाढ़ ने उसकी कमर तोड़ दी। कुल जान माल का भी भारी भरकम नुकसान हुआ है उसे। बाढ़ ने जितनी परेशानियां वहां के लोगों के लिए खड़ी की हैं, उससे कहीं ज्यादा दिक्कतें तो वहां की सरकार के लिए खड़ी हो गई है। दरअसल जितने लाभ चीन ने CPEC के बनने से Pakistan को गिनाए थे, वो सभी बाढ़ के साथ बहते हुए दिखाई दे रहे हैं। बाढ़ से CPEC को जो नुकसान हुआ है उसके क्षतिपूर्ति के लिए Pakistan को फिर से लोन लेना पड़ेगा। एक तो उसकी अर्थव्यवस्था पहले से ही वेंटिलेटर पर है, CPEC की तबाही से अब उसकी अर्थव्यवस्था मृत होने के लिए तैयार है। CPEC का आकलन करें तो इसकी कुल वैल्यू 2020 के हिसाब से बासठ बिलियन डॉलर थी, जिसे मुख्यतः चीन विकास बैंक फंड कर रहा था। और अब जब बाढ़ ने CPEC का बंटाधार कर दिया है तो Pakistan की मुसीबतें और बढ़ने वाली है। ये जग जाहिर है कि चीन किस तरह से आर्थिक तंगी से जूझ रहे देशों को हसीन सपने दिखाकर उन्हें अपना गुलाम बनाता है और यही सपने उसने Pakistan को दिखाए थे CPEC के माध्यम से। लेकिन अब तो प्रकृति की मार सब तबाह करने पर उतारू है। ये तो हुई एक बात, लेकिन दूसरी और बातें हैं जिस पर डूब रहे मूर्ख Pakistan को ध्यान तो देना ही चाहिए। दरअसल जैसे जैसे CPEC का काम आगे बढ़ रहा है, वैसे वैसे बाढ़ का रूप साल दर साल विकराल होता जा रहा है। एक आंकड़े की माने तो इस साल जो बाढ़ ने अपना प्रचंड रूप दिखाया है वो 700% ज्यादा है। Pakistan में साल दर साल बढ़ती बाढ़ और CPEC का कनेक्शन भी दिखता है। CPEC चीन के उत्तर पश्चिम शिनजियांग उइगर स्वायत्त क्षेत्र और Pakistan के पश्चिमी प्रांत बलूचिस्तान में ग्वादर बंदरगाह को जोड़ने वाली बुनियादी ढांचा परियोजनाओं का 3000 किलोमीटर लंबा मार्ग है, जिसकी शुरुआत 2013 में हुई थी। ये Pakistan और चीन के बीच एक द्विपक्षीय परियोजना है, जिसका उद्देश्य ऊर्जा, औद्योगिक और अन्य बुनियादी ढांचा विकास परियोजनाओं के साथ राजमार्गों, रेलवे और पाइपलाइंस के नेटवर्क द्वारा पूरे Pakistan में कनेक्टिविटी को बढ़ावा देना है। यह चीन के लिए ग्वादर बंदरगाह से मध्य पूर्व और अफ्रीका तक पहुँचने का मार्ग प्रशस्त करेगा ताकि चीन हिंद महासागर तक पहुँच बढ़ा सके तथा चीन बदले में Pakistan के ऊर्जा संकट को दूर करने और लड़खड़ाती अर्थव्यवस्था को स्थिर करने के लिए Pakistan में विकास परियोजनाओं का समर्थन करेगा। दरअसल चीन से अपनी प्रगाढ़ दोस्ती निभाने के चक्कर में और स्वयं को बेहतर बनाने के सपने को पूरा करने के चक्कर में Pakistan ने तो CPEC को मंजूरी दे दी थी, किंतु उसके सपने की बुरी वाट लग गई। CPEC ने न सिर्फ Pakistan को आर्थिक रूप से कमजोर किया बल्कि बाढ़ के वेग को भी बढ़ाया। इन शॉर्ट पूरी लंका लगा दी। मूलतः हर जगह की अपनी एक भौगोलिक स्थिति होती है, उसका अपना एक पारिस्थितिकी तंत्र होता है, उस जगह से बह रही नदियों का अपना कोर्स होता है और जब जब इन प्राकृतिक चीजों के साथ खिलवाड़ होता है तब तब प्रकृति अपना कहर बरपाती है और ऐसा ही Pakistan के साथ भी हुआ है। एक आंकड़े की माने तो पहले की तुलना में इस बार बाढ़ ने 700% ज्यादा तबाही का मंजर दिखाया है, जो Pakistan के समक्ष एक खतरे की घंटी है। अगर हम ध्यान से देखेंगे तो ये भी पाएंगे कि बाढ़ ने जो तबाही का मंजर दिखाया है वह उन्हीं एरिया में ज्यादा देखने को मिला है जहां से CPEC को होकर गुजरना है। मुख्यतः यह एरिया खैबर पख्तूनख्वा, गिलगित बल्तिस्तान, पंजाब प्रांत एवं बलूचिस्तान है। अब यदि इसका विश्लेषण किया जाए तो हम पाएंगे कि सिंध एवं बलूचिस्तान में बाढ़ ने अपना भयानक कहर बरपाया है। बाकी के इलाके ऊपरी भाग में स्थित हैं, इसलिए वहां बाढ़ का प्रभाव नहीं देखने को मिलता है। मुख्यतः बाढ़ का त्वरित कारण सिंधु नदी का बढ़ा हुआ पानी है, किंतु इस नदी को हिंसक बनाने का काम CPEC ने किया है। कॉरिडोर के निर्माण के क्रम में प्रत्यक्ष एवं अप्रत्यक्ष रूप से सिंधु नदी की धारा प्रवाह प्रभावित हुई, जिसका परिणाम आज सबके सामने है। इतना सब हो जाने के बाद भी Pakistan के ज्ञान चक्षु खुल जाएं तो बड़ी बात होगी, वरना जिस चीन का हाथ थामकर Pakistan के हुक्मरान उसे जन्नत बनाने की बात कर रहे हैं, वह उसे जहन्नुम बनाकर ही छोड़ेगा।